हमारे साथ हमारे संवाददाता Manoj Tibrewal Aakash भी जुड़ चुके हैं। मनोज, केंद्रीय गृह मंत्रालय दिन भर काफी सक्रिय था इस मसले को लेकर के, क्या कुछ जानकारी आपके पास है?
देखिए, जैसे ही चंद्रशेखर सबसे पहले साढ़े नौ बजे खबर आती है दिल्ली में कि पटना में गांधी मैदान के पास जो है बम ब्लास्ट हुआ है, उसके तत्काल बाद दिल्ली का नॉर्थ ब्लॉक पूरी तरह हरकत में आ जाता है और रविवार का दिन होने के बावजूद सारे अधिकारी यहां पर आ जाते हैं, गृह सचिव से लेकर गृह राज्य मंत्री तक। और इसके बाद बैठकों का दौर शुरू होता है और तत्काल राज्य सरकार से संपर्क साधकर एनआईए और एनएसजी की टीम को विशेष विमान से रवाना किया जाता है। और यहां पर लगातार जो है केंद्र सरकार ने राज्य सरकार को अपनी जो भी मदद राज्य सरकार ने मांगी मुहैया कराई है। इसके अलावा प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह और गृह मंत्री सुशील कुमार शिंदे ने भी बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से बात की और इसके अलावा उनको यह भी कहा कि जिस भी तरह की आवश्यकता होगी हम हर तरह की जो है आपको सहयोग देंगे।
हम्म।
यहां पे महत्वपूर्ण बात यह है कि जांच अब किस दिशा में चल रही है और कहां तक पहुंची है।
जी।
जो हमारे सूत्र हैं गृह मंत्रालय को यह कह रहे हैं कि दो दिशा, दो बिंदुओं पर जांच एजेंसियां काम कर रही हैं कि जो ये बम ब्लास्ट हुआ वह किस प्रकार का था और दूसरा इसके पीछे किसका हाथ हो सकता है।
हम्म।
अभी तक जो महत्वपूर्ण सफलताएं मिली हैं उसमें जो हमारे सूत्र बता रहे हैं कि कई महत्वपूर्ण मोबाइल नंबर, डायरी और कागजात जांच एजेंसियों के हाथ लगे हैं और उम्मीद की जा रही है कि इसमें देर सवेर जो संदिग्ध हैं उनके स्केच भी जारी हो सकते हैं।
हम्म।
तो जांच एजेंसियां जांच कर रही हैं और कुछ महत्वपूर्ण सुराग हाथ लग चुके हैं। चंद्रशेखर।
ठीक है। मनोज, के के लाल हमारे साथ बने हुए हैं। के के लाल, जो वहाँ लोकल पुलिस है, राज्य की जो पुलिस है, उसके सूत्र क्या कुछ कहते हैं? बम किस तरह का था? क्या इसमें अमोनियम नाइट्रेट का इस्तेमाल किया गया है या बिल्कुल हल्के किसी ज्वलनशील पदार्थ का इस्तेमाल किया गया है? मॉडस ऑपरेंडी क्या कुछ कहती है?
नहीं जोशी, मैंने अभी पुलिस के आला अधिकारियों से बात की यहाँ आने के पहले, तो उन्होंने बताया कि विस्फोट जो था ये उसमें आईईडी का इस्तेमाल हुआ है और इसमें पटना जंक्शन में जो विस्फोट हुआ था वहाँ जो विस्फोट हुआ उसके बाद एक व्यक्ति भाग रहा था जिसे पकड़ के गिरफ्तार किया गया।
हम्म। अच्छा। हम्म।
वो उसको जो है उसके बारे में कहा जाता है कि वो आईएम का सदस्य है और एक तहसीन है जिसकी तलाश जो है महाबोधि बम विस्फोट में तलाश की जा रही थी, तहसीन नाम का आतंकवादी था, उसका वो दूर का रिश्तेदार बताया जाता है।
हम्म।
तो सुरक्षा एजेंसी अब इस पहलू की ओर जांच कर रही है कि जिस तरह से महाबोधि मंदिर में विस्फोट किया गया, वहां जो सामग्री मिली उसी तरह के विस्फोटक का यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है।
हम्म। हम्म।
तो आईईडी का इस्तेमाल होना बहुत गंभीर है और सुरक्षा एजेंसी जो है इसको पूरी गंभीरता के साथ ले रही है और इस वारदात को पूरा आतंकी वारदात के रूप में स्वीकार करके और इस मामले की हर एक पहलू की जांच पड़ताल की जा रही है। जोशी।
बिल्कुल। आ, मनोज, के के लाल मौजूद हैं पटना में, उनसे कुछ पूछना चाहेंगे आप इस सिलसिले में?
देखिए, सबसे महत्वपूर्ण सवाल यह है कि घायलों की क्या इस समय स्थिति है, किस तरह का उनको ट्रीटमेंट दिया जा रहा है और जो मृतक हैं उसके परिवार को किस तरह का शव वगैरह सौंपा जा चुका है, इस बारे में हम जरूर जानकारी चाहेंगे।
जी के के लाल जी बताइए, क्या कुछ मनोज पूछ रहे हैं?
हाँ मनोज, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो सत्तर से अधिक गंभीर घायल लोग थे, इनका पीएमसीएच में इलाज चल रहा था और सुबह में पीएमसीएच में ब्लड की कमी हो गई थी। इसके बाद में ब्लड बैंक से खून लिया गया। इसके बाद कोई दिक्कत नहीं है वहाँ पे। मैं खुद गया था वहाँ पे देखने के लिए, डॉक्टर लोग पूरा इलाज में जुटे हुए हैं और किसी तरह की कोताही नहीं बरती जा रही है। और मुख्यमंत्री ने जो संवाददाताओं से बातचीत कर रहे थे, उन्होंने बताया कि जो मृतक के परिजन हैं, निकटतम परिजन हैं, उनको पाँच पाँच लाख रुपए का मुआवजा दिया गया है और जो मारे गए हैं उनके सब जो हैं उनके निकटतम परिजन को सौंप दिया गया है। तो इस तरह से अगर अभी जो हम मोदी जी का बयान सुन रहे थे कि जिसमें कि इलाज ठीक ठाक से नहीं किया जा रहा है, वो चूंकि मैं अभी वहाँ से आया हूँ तो देख रहा हूँ कि वहाँ पे हर एक डॉक्टर तैनात थे और मुस्तैदी से जो है गंभीर जो लोग थे उसमें सात आठ लोगों की हालत बहुत नाजुक है, उनकी इलाज की जा रही है और डॉक्टर मुस्तैद है, किसी तरह की कोताही नहीं बरती जा रही है।
जी।
क्योंकि अगर बीजेपी के नेता हैं तो इसको एक राजनीतिक कलर देना चाहते हैं,
हम्म।
जी चंद्रशेखर।
इसी के तहत हम उसको बयान को देखते हैं।
जी जी मनोज बताइए।
यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। मनोज।
हमारे संवाद, हाँ जी।
देखिए चंद्रशेखर, जब अभी गृह राज्य मंत्री आरपीएन सिंह का मैंने इंटरव्यू किया कुछ देर पहले, तो उन्होंने भी इस बात को स्वीकार किया कि इस मामले पर किसी भी तरह की राजनीति नहीं होनी चाहिए।
हम्म।
और एक अच्छी बात यह निकल कर आई कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार के बीच बेहतर तालमेल देखने को मिला। भले नीतीश कुमार ने पटना में यह बयान दिया हो कि उनके पास कोई स्पेसिफिक इनपुट इंफॉर्मेशन नहीं थी इस ब्लास्ट के बारे में, जब यह सवाल मैंने गृह राज्य मंत्री आरपीएन सिंह से किया तो आरपीएन सिंह ने कहा कि वह नहीं कह रहे कि पर्टिकुलर आज के इंसिडेंट के बारे में गृह मंत्रालय ने कोई एडवाइजरी जारी की थी, लेकिन निश्चित तौर पर राज्य सरकार के सामने एक चुनौती और इस चुनौती को नीतीश कुमार ने स्वीकार किया है। अब बड़ी जवाबदेही राज्य सरकार को नीतीश कुमार की होगी कि इस संगठन के पीछे जो इस घटनाक्रम के पीछे जो भी संगठन हो या जो भी व्यक्ति हो उसका पता लगाया जाए और दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए।
बिल्कुल उसको न्याय के कटघरे में खड़ा किया जाए।
जी चंद्रशेखर।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका मनोज टिबड़ेवाल और के के लाल पटना से, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का।